मैं doctor Inderjeet C I R B वहाँ पर मैं डायरेक्टर और प्रमुख वैज्ञानिक के तौर पे मैं वहाँ था।
जी। जो छोटा पशु जब ब्याता है तो हम उसकी कैसे देखभाल करें और कैसे उसको दो तीन महीने तक संभाल करें, फिर तो सब संभाल लेते हैं। एक डीवर्मिंग का और बता दो सर, कई बार बड़ा खतरनाक होता है, देने से बच्चे मर भी जाते हैं।
आप में जो बच्चा है उसका, उसके बाप का, उसकी माँ का यदि सैंपल ला के दोगे तो हम ये बता देंगे कि ये इसी माँ बाप का है या कोई और है।
जी। आपकी जो वैज्ञानिक दृष्टि से कहाँ तक हम जा सकते हैं दूध दूध की लाइन में, अभी जो प्रोग्रेस चल रही है?
केमिकल नेम है बोवाइन, रिकॉम्बिनेंट बोवाइन सोमेटोट्रोफिन, जिसको शॉर्ट में कह देते हैं या
जी सर। उसमें हरियाणा में ज़्यादातर इसका नाम Boostin के नाम से चल रहा है तो Boostin का मैं
तो ये एक 2010 से 13 के बीच में भारत सरकार ने टेस्ट करवाया था इस इंजेक्शन का, और यहाँ CIRB में इसका टेस्ट हुआ था और वो मैं यहाँ का था प्रधान उसमें करने वाला।
जी। जी।
उसकी मैस्टाइटिस की इंसिडेंस भी बढ़ता है और जो रिपीट ब्रीडिंग है वो भी बढ़ती है।
जी। जी।
नहीं, उसके भी लग सकता है, वो पचास हज़ार की डेढ़ लाख की हो जाए।
हाँ।
जो Boostin है उसका भी टेस्ट हमारे यूनिवर्सिटी में बन गया है, तैयार है।
हाँ। जी।
किसी भी भाई को कोई शक हो कि ये भैंस खरीदते टाइम की इस भैंस के अंदर Boostin तो नहीं लगाया हुआ, तो वो हमारे पास उसका एक ब्लड सैंपल ले आए पाँच एम एल, बाद में ना पाँच दिन तक पता चल जाएगा, पाँच दिन पहले भी लगा होगा वो भी पता चल जाएगा।
जी।
किसानों से अर्ज करूँगा कि आप अपनी भैंस भी है उसके सींग को दागो, डी हॉर्निंग करो भैंस के भी, ताकि आने दोनों तरह की आपको माँ बाप का पता करना है, आपको Boostin लगाया कि नहीं लगाया, माँ बाप को पता करने का तीनों का
भैंस के भी। जी। को क्लियर माँ बाप का पता कर Boostin लगा। करना चाहते हैं कि वो उस बच्चे का सैंपल लेकर के ये पता कर सकते हैं जो इनके बच्चे आएंगे वो कितने दूध तक के आ सकते हैं।
वो जीनोमिक्स करके पता चल सकता है। अभी
काफ़ी दिनों से इसके ऊपर चर्चा चल रही थी। आज हमारे इस फील्ड के जो वैज्ञानिक कह सकते हैं, सबसे बड़े महान आदमी, जो हर चीज़ जो टॉपिक किसी प्रकार का मतलब शक ही नहीं रहता, शायद कुछ भ्रमित कुछ बातें रह जाती, लेकिन आज हमारे जो doctor साहब Inderjeet जी हैं उन्होंने बिल्कुल क्लियरिटी से बताया क्या नुकसान हो सकते हैं क्या नहीं हो सकते। नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं Parveen Foji आपके अपने YouTube channel Parveen Murrah farm पर आपका स्वागत करता हूं। भाई आज की वीडियो भाई बालक गांव से लेकर के आए हैं, जो शिव रेडू भाई आपने सुना भी है पहले भी। और दोस्तों मेरा प्रयास भी ये रहता है जो युवा साथी हैं, किसान साथी हैं, उनको मैं नई नई वीडियो लेकर के आप लोगों को दिखाऊं, अच्छा पशुधन दिखाऊं, और साथ ही साथ मैं बताता भी रहता हूं। मेरा प्रयास ये भी रहता है कि अच्छे लोगों से भी मिलाऊं और उनके अच्छे विचार आप लोगों को भी दूं। आज दोस्तों अगर मैं बात करूं पूरे हरियाणा की नहीं पूरे भारत की बात कर सकता हूं कि आप कैमरे के सामने जो देख पा रहे हो ऐसे शख्स हैं जो इनको ऐसा कोई नहीं है पशुपालन की दुनिया में जो नहीं जानता हो, बाहर तो छोड़ो तो और विदेशों में भी इनको जानते हैं। आज उन महापुरुष के मैं आप लोगों को विचार भी सुनाऊंगा और काफ़ी कुछ आप लोगों को सीखने को भी मिलेगा। और मैं ये कॉन्फिडेंस के साथ कह भी सकता हूँ, आपने इस वीडियो देखने के बाद आपके विचार भी बदली हो जाएंगे और आपकी लाइफ भी बदली हो सकती है, क्योंकि मैं हमेशा कहता भी रहता हूँ आप लोगों को, एक आइडिया और दुनिया बदल देता है, एक अच्छा विचार लाइफ बदल देता है। आज उसी एक विचार के तरफ हम चलेंगे। नमस्कार जी।
नमस्कार।
तो और जी ठीक ठाक हो जी?
बढ़िया।
तो जी सबसे पहले तो आप जो अपने Parveen Murrah Farm चैनल देखने वाले हैं उनको अपना परिचय बताइए सर।
मैं doctor Inderjeet, मैं आज के दिन Guru Angad Dev veterinary and animal science university है लुधियाना में, शॉर्ट में गढ़वासू बोलते हैं। तो गुरु अंगद देव यूनिवर्सिटी में मैं वाइस चांसलर के बतौर हूँ पिछले साढ़े तीन साल से। उससे पहले लगभग डेढ़ पौने दो साल पंजाब सरकार में जो पशुपालन विभाग है उसका डायरेक्टर निदेशक के तौर पे अपनी सेवाएं दी।
जी।
उससे पहले यहाँ हिसार में ही मैं जो मुर्रा नस्ल के ऊपर काम करने वाला और बाकी भैंसों की नस्लों पे काम करने वाला संस्थान है, केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान CIRB, वहाँ पर मैं डायरेक्टर और प्रमुख वैज्ञानिक के तौर पे मैं वहाँ था।
हिसार में। जी। तो सर मैं CIRB की बात करूँ, जहाँ तक मैं जानता हूँ आपने मुर्रा नस्ल को आगे बढ़ाया, कलोन का भी आपने वो कराया और एक से एक अच्छे सिमनों के ऊपर, और सबसे बड़ी बात मैं ये मानता हूँ किसानों तक आपने पहुँच पहुँच के खुद उनको जागरूक किया भी कैसे हम पशुपालन कर सकते हैं, कैसे हम अच्छे देखभाल कर सकते हैं। और तो और आपने जो मस्टराइज की उस टाइम पे सबसे ज़्यादा समस्या थी, मैं भी फौज से आप आया था जब आपको सुना था, तो उस टाइप के बारे में भी आपने काफ़ी ज्ञान दिया। तो इस चीज़ के तो मैं बहुत बहुत धन्यवाद है सर आपका, जो एक इतने बड़े पद पे होते हुए और आप लोगों ने एक आम पशुपालक को इतना टाइम दिया। तो सर सबसे बड़ी बात ये बताएं, अभी जो आप उधर यूनिवर्सिटी में हो पंजाब में, तो पशुपालन के ऊपर क्या काम चल रहा है अभी नया?
वो हमारी जो यूनिवर्सिटी है, देश में सोलह यूनिवर्सिटी हैं जो पशुपालन के ऊपर है, Veterinary यूनिवर्सिटी जिनको कहते हैं।
जी। जी।
हिसार में भी लाला लाजपत राय जी के नाम पे है, लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय।
जी सर।
तो इस तरह सोलह अलग अलग यूनिवर्सिटी हैं।
जी।
तो इसमें हमारे पांच कॉलेज हैं जो यूनिवर्सिटी के हैं, जिसमें दो वेटनरी कॉलेज हैं, एक डेयरी साइंस टेक्नोलॉजी का कॉलेज है, एक फिशरी का अपने जो मच्छी पालन का है, मछली पालन का वो है, और एक बायोटेक्नोलॉजी का कॉलेज है।
जी। जी। जी सर।
तो उसके अलावा विभिन्न विभिन्न विषयों पे खोज भी होती है और जो विस्तार शिक्षा है, मतलब जो किसानों तक पहुंचने का है, वो भी हमारे तीन कृषि विज्ञान केंद्र हैं, चार हमारे अलग अलग जगह पे बने हुए सेंटर हैं, उनके थ्रू हम किसानों तक जो जानकारी है यूनिवर्सिटी की, अच्छी पशुपालन से रिलेटेड, मच्छी पालन से और पोल्ट्री से रिलेटेड, जो भी कोई पशुपालन से संबंधित कोई भी विषय है उसके ऊपर सारी उनको जानकारी उपलब्ध करवाते हैं, उन्हीं के ऊपर खोज होती है और जो हमारे छात्र हैं वो आगे डिपार्टमेंट में काम करें तो उनको तैयार करते हैं।
जी। जी। उनको तैयार करते हैं। तो सर जैसे मैं अभी बात करता हूँ, आपने जब स्टार्टिंग में किया था भैंसों का मुर्रा के नस्ल के ऊपर, जब उस टाइम में 20 के जी दूध को बहुत माना जाता था, अभी 25 के जी 30 के जी को भी मतलब कम मानने लगे।
जी।
तो अपनी जो आपकी जो वैज्ञानिक दृष्टि से कहाँ तक हम जा सकते हैं दूध, दूध की लाइन में अभी जो प्रोग्रेस चल रही है?
देखो, यदि अब मैं आपको CIRB का ही एग्जांपल देता हूँ।
जी।
जब मैंने वहाँ पर टेक ओवर किया एनिमल फार्म या फिर बाद में डायरेक्टर लगा, तो उससे पहले क्या था कि वहाँ पर 25 साल से जो दूध उत्पादन था वो 1900 और 2100 किलो प्रति ब्यांत तक का था, एवरेज ही आती थी।
जी। जी। प्रति ब्यात और
और उसके बाद अब यह देखो आज तक देख लो, उसके बाद जो औसत है वो 2100 से लेके 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, अब साढ़े अट्ठाईस सौ से ऊपर है पिछले साल की जो है।
जी। अट्ठाईस सौ, साढ़े अट्ठाईस सौ तो जी।
तो मतलब हर साल जो 100 वाली जो फिगर है वो बदल रही थी।
जी। जी।
तो पिछले 10 साल में ये हो गया, 5 साल तो मेरे को यहाँ से छोड़े हुए भी हो गए, तो ये पहले भी हो सकता था, पर वो हमने नहीं किया।
जी। हाँ जी, हाँ जी। पहले भी हो सकता था।
वो हमने टाइम एक तरह से किसानों का, देश का, भैंस का टाइम हमने बर्बाद किया कि हमने उसके ऊपर एक जो एक जो सोच के साथ, एक समझदारी के साथ और एक उत्साह के साथ जो कार्य करना चाहिए था वो नहीं किया गया।
जी। जी। नहीं।
तो उसी को मैंने जो गवर्नमेंट जो आईसीआर का जो प्रोजेक्ट था, बोले कि इस प्रोजेक्ट के अंदर ये इस तरह का टेक्निकल प्रोग्राम है। मैंने कहा उस टेक्निकल प्रोग्राम का क्या करें जिसमें कोई प्रोग्रेस नहीं है।
जी।
टेक्निकल प्रोग्राम का मतलब तो ये है ना कि आगे प्रोग्रेस आनी चाहिए।
प्रोग्रेस होनी चाहिए।
यदि प्रोग्रेस ही नहीं आ रही तो फिर उस टेक्निकल प्रोग्राम की बजाय हमें जो बेसिक प्रिंसिपल है, जो बेसिक फंडा है ब्रीडिंग का, वो ये है कि mating best with the best.
जी। जी।
आम किसान भी जानता है कि आप बुल जब ढूंढते हो बढ़िया से बढ़िया ढूंढते हो, जोटी ढूंढते हो बढ़िया से बढ़िया ढूंढते हो, बढ़िया पेरेंट्स की ढूंढते हो।
जी। बढ़िया से बढ़िया। जी।
तो वो हमने किया और उसका रिजल्ट आज तक है कि वो बढ़ रहा है।
जी।
तो इसी तरह हमारे वहाँ पर भी विश्वविद्यालय में भी, यूनिवर्सिटी में भी अलग अलग पशुओं का, न केवल मुर्रा का परंतु जो पंजाब की भैंस है नीली रावी, पंजाब की गाय है साहिवाल, उसके अलावा हॉल्स्टीन फ्रीजियन जर्सी गाय है, उनके क्रॉसेज हैं, और बकरी है, सुअर है, ये मुर्गियां हैं, इन सब के ऊपर हम कार्य कर रहे हैं अलग अलग तरह का, और उनकी उत्पादकता में वहाँ भी बड़ी वृद्धि आ रही है।
जी। हाँ जी। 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 प्रोग्रेस, प्रोग्रेस हो रही है। जी।
जो मैं आपको बताऊं कि चार साल पहले जो वहाँ का उत्पादन था, यदि पूरे फार्म का हमारा तेरह सौ चौदह सौ किलो हाईएस्ट होता था, अब वो हमारा मिनिमम से मिनिमम तेरह चौदह सौ पर रहता है, जो पहले हाईएस्ट होता था, और अब हाईएस्ट जो हमारा वो चौबीस सौ किलो क्रॉस कर गया है एक दिन का।
जी। तेरह चौदह सौ। जी। तो सर ये और बताएं, जैसे मैं आपका ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, तो अगर जो युवा साथी हैं, किसान साथी हैं जो जुड़े हुए हैं, वो किस तरह से पशुपालन को खुद संभाल के आगे बढ़ा सकते हैं, जैसे
सबसे पहले तो मैं हर एक को ये कहता हूँ कि सबसे पहला है कि आप जानकारी के साथ स्टार्ट करें।
जानकारी के साथ?
आज के दिन कोई भी हो, चाहे आप खेती बाड़ी भी कर रहे हो ना, जब तक आपको सही जानकारी और साइंटिफिक ज्ञान नहीं है कि आगे कैसे बढ़ाया जाएगा तो आपको नुकसान होने की संभावना है।
जी। जी।
आज के दिन खेती में भी यही हो गया है कि आपको पत्ता कैसा है उसके हिसाब से कौन सी दवाई डालनी है वो आपको पता होना चाहिए।
जी। जी।
वरना कृषि विज्ञान केंद्र खुले हुए हैं, यूनिवर्सिटियाँ खुली हुई हैं और संस्थान खुले हुए हैं, वहाँ जाके अपनी जो भी आपको शंका हो उसका निवारण करना ज़रूरी है ताकि आप नुकसान से बच सकें।
तो सर ने कितनी अच्छी जानकारी दी है। सबसे पहले हमारे को भाई जागरूकता लानी होगी, सीखना होगा, उसके बाद अगर हम किसी काम को शुरू करते हैं तो उसमें ज़्यादा प्रोग्रेस मिलेगी। तो सर अभी जो किसानों की हम डाइट की प्लान करें तो जो पुराने किसान हैं वही जो हमारा दलिया उबालते हैं और बिंदोड़ा वगैरह डाल देते हैं और कुछ एक खड़ डाल देते हैं, यही चारा मुख्य तौर पर है। तो अभी आप इसके बारे में क्या कहना चाहोगे, जैसे पहले फीड थी और अभी के फीड में क्या ध्यान रखना चाहिए?
देखो, अब वही मैं कह रहा हूँ कि ज्ञान होना चाहिए।
जी।
वो ट्रेडिशनल जो है ना कि अपन घर में बिनोले की बोरी मंगवा ली, वो ही डालते गए, घर में जो दाने हो गए उसी को पीस के दलिया करके वो ही डालते गए, उसका कोई फ़ायदा नहीं है।
हाँ, उसी को पीस के जो घर पे है उसी को डालते रहते, फ़ायदा नहीं।
हमें एक संतुलित आहार देना बहुत आवश्यक है और वो संतुलित आहार है वो पशु की उत्पादन क्षमता कितनी है, कितना दूध दे रहा है, उसके हिसाब से अलग अलग पशु के लिए अलग अलग होना चाहिए।
जी।
जिस तरह आप यदि अच्छी भैंस रख रहे हो जिनका दूध इतना अधिक है, बीस किलो से ऊपर दे रही है, बीस किलो भी दे रही है, तो उनके लिए एक आहार अलग होना चाहिए।
उसी के अनुसार। जी। जी। अलग होना चाहिए,
जो पाँच किलो दे रही है, पंद्रह किलो दे रही है, उनका अलग होगा, जो बीस किलो बीस किलो से ऊपर दे रही है उसका अलग होगा। तो वो संतुलित आहार आपको होना चाहिए और उसकी कीमत कम रखने के लिए आपका फार्मूला जो है वो उसी तरह से तैयार होना चाहिए।
आवश्यक है, उसी तरह से तैयार। तो सर बहुत अच्छी जानकारी। एक और बात बताएं सर, जो मैंने सुना है कि भाई पशु को यूरिया वगैरह यूज करते हैं, उससे पशु को नुकसान होता है या वृद्धि होती है दूध में या किस टाइप का?
देखिए, यूरिया जो अपना प्रोटीन देते हैं, मान लो आप कोई खल दे रहे हैं उससे प्रोटीन जाता है, तो जो प्रोटीन देते हैं वो पेट में जाकर वो भी टूटता है, उसको ना कीटाणु होते हैं इनके पेट में, र्यूमन, जिस र्यूमन के अंदर वो उस प्रोटीन को तोड़ते हैं और उसकी नाइट्रोजन बनाते हैं।
जी। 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 हाँ सर। जी।
यूरिया में भी नाइट्रोजन होता है, तो यूरिया देने में कोई नुकसान नहीं है।
हाँ जी। जी।
और आमतौर पर जो फीड कंपनियां हैं, हर कंपनी अपने फीड के अंदर यूरिया डालती है, चाहे वो कितना डाले, एक परसेंट दो परसेंट तो हर एक कंपनी डालती है, और वो आवश्यक भी है और सस्ता बनाता है फीड को यदि हम वो डालेंगे तो।
जी। यूरिया डालती है, जी जी। तो यू, जो यूरिया बोलते हैं ये जो खेतों में पड़ता है ये?
ये ये सेम यूरिया है
सर ए, एक मिनट इस पे मैं एक रोकना चाहूँगा।
जी सर।
आम जमींदार कई मतलब जो वाई है ना अज्ञानता के कारण मतलब इससे भ्रमित नहीं हो जाए। वो ये बताओ कि मात्रा कितनी कई कई मतलब के लेके कहते
एग्जैक्टली ये ये
हाँ
मुट्ठी लेके मुट्ठी ठोक दे
<laughs>
हाँ हाँ, क्योंकि
चाटका में
ये
क्योंकि अभी तक सर मैंने भी इतने दिन हो गए, मैं भी अच्छे अच्छे पशु रखे हैं और फर्स्ट टाइमर जोटियों ने भी बीस प्लस के जी दूध
वो, वो काम नहीं हो जाए।
बहुत अच्छा,
दिया है मेरे पे, मैंने फौज से आने के बाद जो स्टार्टिंग किया था। तो लेकिन मैंने आज आज तक यूरिया सुना सुना था, ये पता नहीं था कि ये यही यूरिया, तो मैंने कभी दिया।
तो इस गलत हो जाएगा क्यों कई मतलब
हाँ हाँ सर,
बहुत अच्छी, बहुत अच्छा कहा शिव ने ये बड़ा ज़रूरी है कि वही मैं कह रहा हूँ कि ज्ञान होना पहले ज़रूरी है, उसके बाद।
जागरूकता करना कारण। ज्ञान होना ज़रूरी है।
क्वांटिटी का पता ज़रूर होना चाहिए।
यूरिया का नाम ले दिया समझिए नहीं कि दो भर के डाल दो।
दवा भर के ठीक है सर,
यूरिया आपके फ़ीड के अंदर एक से दो परसेंट फ़ीड मतलब एक क्विंटल जब फ़ीड बना रहे हो उसमें एक से दो किलो यूरिया होनी चाहिए, इससे ज़्यादा यूरिया की आवश्यकता नहीं है।
वो होना चाहिए। नहीं,
और वो भी मैं सभी पशुपालक ये भाई ये कहूँगी doctor की राय लेके या फ़ीड एक्सपर्ट है ना उसकी राय लेके ही डालना है।
एग्जैक्टली
ये नहीं भाई अपना घर फ़ीड तैयार करवा लिया घर कट्टा दे रहा है यूरिया वाला रोग गिर दिया उसका मैं
हाँ हाँ,
हाँ
थोड़ा क्योंकि नुकसान हो जाए
कि उससे ना फिर उससे नुकसान होता है, मर भी जाता है पशु यदि आप ज़्यादा कर लें तो।
मर भी तो उसको तरल करके डाला जाता है या वैसे ही भाई?
आप उसको पानी में मिला के, जिस तरह हम तो क्या करते हैं, अब जैसे पराली है पंजाब में और अपने
जी जी, पराली की हाँ
उसके ऊपर छिड़काव
हरियाणा में भी,
उसको ढक देते हैं।
कर लिया
इधर हरियाणा में भी कुछ समस्या रहती है पराली की कि उसको लोग किसान आग लगा देते हैं।
जी जी,
आग लगाने के बजाय ये पशुओं के लिए एक आहार के तौर पे भी आप तूड़ी की जगह इसको यूज़ कर सकते हैं, कड़बी की जगह यूज़ कर सकते हैं।
यूज कर सकते। जी जी
तो उसमें क्या है कि उसके अंदर हम यूरिया और शीरा जो मोलेसिस जिसको बोलते हैं वो डालते हैं।
जी जी
हम यूरिया एक किलो लेके तीस किलो पानी में घोल के और एक क्विंटल पराली के ऊपर डाल देते हैं और साढ़े तीन किलो शीरा डाल देते हैं।
जी जी
तो एक क्विंटल पराली, एक किलो यूरिया, साढ़े तीन किलो शीरा, तीस किलो पानी में मिला के और उस पराली के अंदर मिला दो, वो पशुओं को दो, बहुत अच्छा उसका
हम्म। और सब
और वो सर वो कितना समय बाद देना
रिजल्ट आता है।
सबूत जी,
चाहिए और बताओ।
वो इमीडिएटली दे दो बेशक, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है,
ए, ए, अच्छा कोई प्रॉब्लम
सबूत देना चाहिए, सबूत या काट के वैसे
उसमें कोई प्रॉब्लम क्या वो काट, देखो पराली जितनी आप काट के दोगे उतना उसका फ़ायदा है कि उसका सिलिका कम हो जाता है।
फायदा। जी सर,
और यदि भिगो के उसके बाद दो तो उसका एक और फ़ायदा है कि जो ऑक्सलेट है वो नीचे पानी के साथ घुल के नीचे निकल जाते हैं। ये दो ही चीज़ें हैं। प्लस जब आप पराली दे रहे हो आपको थोड़ा कैल्शियम बढ़ाना पड़ेगा।
जी सर,
कैल्शियम बढ़ाने के लिए आपको कोई लिक्विड की ज़रूरत नहीं है।
लिक्विड की
आप बेस्ट है कि जो पानी पीने की जो जगह है, खोर है, उसके अंदर चूने की लिपाई करे रखो।
जी जी।
और उसके अलावा जो सस्ते से सस्ता है चाक है, जैसे चाक मिट्टी आती है, चाक आता है, तो वो इस्तेमाल करो, उससे कम लागत के अंदर आप पशु का जो कैल्शियम जो उसको दे सकेंगे।
हाँ। जी जी, कैल्शियम तैयार हो जाएगा। तो सर मैं धन्य हूँ कि Parveen Murrah Farm के द्वारा आप जो जानकारी हमारे को मिली है, एक एक शब्द आपका मैंने ये वीडियो में पहले ही बोला था। तो सर एक और बात बताएँ, मैं भी भ्रमित हूँ, तो काफ़ी जो युवा साथी इस चैनल से जुड़े हुए हैं वो तो काफ़ी प्रभावित होंगे। और ये बताएँ जो अभी एक सुनने में आ, आता है कि भाई इस इंजेक्शन से दूध बढ़ गया, उस इंजेक्शन से दूध बढ़ गया, तो ये पशु के लिए कितना खतरनाक है या कोई दिक्कत नहीं होती ऐसे?
देखिए ये एक पशु, एक इंजेक्शन है जिसका केमिकल नेम है बोवाइन रिकॉम्बिनेंट बोवाइन सोमेटोट्रोफिन, जिसको शॉर्ट में कह देते हैं या आम प्रचलित भाषा में कह देते हैं growth hormone.
जी सर, Growth hormone.
Growth hormone का जो शरीर की बढ़ोतरी करने में नेचुरल होता है, पर ये एक सिंथेटिक बनाया गया है जिसके, जिसको देने से यदि आप पशु देते हो तो उसकी ग्रोथ भी बढ़ती है, उसका जो अडर है, लेफ्टी है, जो हवाना है, उसकी भी ग्रोथ बढ़ती है।
जी सर, जी अच्छा, जी, ग्रोथ बढ़ती है।
और उसके कारण ग्रोथ बढ़ने के कारण उसकी एक तो जो इनटेक कैपेसिटी है, जो वो फ़ीड खाता है, वो कैपेसिटी बढ़ जाती है।
जी। जी, कब? हाँ, भूख
और उसके कारण उसकी ग्रोथ भी होगी और दूध भी उत्पादन बढ़ता है।
बढ़ता है।
तो ये एक 2010 से 13 के बीच में भारत सरकार ने टेस्ट करवाया था इस इंजेक्शन का, और यहाँ CIRB में, गुरु अंगद देव Veterinary यूनिवर्सिटी में और IVRI इज्जत नगर में चार पांच जगह इसका टेस्ट हुआ था।
जी।
और वो मैं यहाँ का था प्रधान उसमें करने वाला साइंटिस्ट।
जी।
तो उसमें ये निकल के आया कि दूध तो बढ़ता है, थोड़ी प्रॉब्लम आती है उसकी मैस्टाइटिस की इंसिडेंस भी बढ़ता है और जो रिपीट ब्रीडिंग है वो भी बढ़ती है।
जी। जी। जी।
पर अल्टीमेटली जो भारत सरकार ने सारे पांचों सेंटर का देख के अलग अलग गाय भैंस और फार्म के ऊपर फील्ड के अंदर किसानों के पास करके सारे एक्सपेरिमेंट, तब जो फाइनली निकला वो ये निकला कि भारत सरकार ने इसको मंजूरी नहीं दी।
अच्छा, इसको बैन बैन
तो आज के दिन ये इंजेक्शन भारत में वैध नहीं है, अवैध है।
बैन है, वैध नहीं,
तो पर ये पाकिस्तान के अंदर ये अलाउड है और ब्राज़ील और पूरे लैटिन अमेरिकन में, अमेरिका में, कनाडा में वहाँ अलाउड है, यूरोप में अलाउड नहीं है।
अलाउड है। तो सर ये तो आपके टाइम में प्रयोग भी हुआ था और उसमें हरियाणा में ज़्यादातर इसका नाम Boostin के नाम से चल रहा है। तो Boostin का मैं यही आज मैं भी भ्रमित था और काफ़ी दर्शक भी इससे जो साथी हैं वो भी इससे भ्रमित थे। तो मतलब अगर जा इसका जो दूध में इसका कुछ बदलाव होता है तो कोई इसमें सेहत पर भी या बच्चों पर भी असर पड़ सकता है या नहीं?
देखिए, दूध के सबसे बड़ी चीज़ है कि इसको इस्तेमाल कौन करता है।
जी।
आप यदि घर में दूध पैदा कर रहे हो आप नहीं करोगे इसको इस्तेमाल, क्योंकि यहाँ है नहीं, लोग स्मगलिंग कर, करते होंगे इसकी, और स्मगलिंग करके फिर उसकी कीमत अनाप शनाप।
जी। हाँ,
मैंने किसी पूछा मैं कितने का टीका मिलेगा, कोई बोला पच्चीस हज़ार का मिलेगा, कोई बोला पचास हज़ार का मिलेगा।
अनाप शनाप। जी जी जी।
पचास हज़ार का एक किसान नहीं लगाएगा, वो लगाएगा जो ब्रीडिंग वाले अपने जानवर दिखाना चाहेगा कि मेरे जानवर, मेरे पास बहुत अच्छी ब्रीड है, उसको या तो बेचना चाहेगा, उसको बेचने में दो चार लाख रुपए और फालतू लेगा, या फिर वो ब्रीडिंग करेगा।
नहीं लगाएगा। जी। हम्म, जी। जी।
ब्रीडिंग करेगा तो वो झूठ के ऊपर आधारित ब्रीडिंग होगी,
झूठ के।
ये सच्चाई है सर, इससे आम किसान को नुकसान हुआ है।
उसके जो बच्चे होंगे हम्म, नुकसान होगा,
जिस तरह हम फील्ड में काम करा है, हमारे पास अगर कोई बीस किलो की भैंस है और उसकी कीमत लगभग डेढ़ दो लाख रुपए की भैंस है, तो वो वो भी शक के घेरे में आ गया। क्योंकि एक सभी पशुपालक भाइयों ने जिस तरह doctor साहब ने कहा है कि डेढ़ दो लाख वाली भैंस के कभी भी Boostin नहीं लगेगा, कि जिस तरह तीस से पचास नहीं न्यू
उसको भी हो जाएगा। यस, नहीं उसके भी लग सकता है, वो पचास हज़ार की डेढ़ लाख की हो जाए,
नहीं पे
रेड भाई सुनो,
<laughs> ये भी पॉसिबल है।
बारह किलो वाली तो बीस किलो नहीं निकाल सकी।
एक सेकंड, एक सेकंड।
तो
दोस्तों सर आज काफ़ी दिनों से इसके ऊपर चर्चा चल रही थी। आज हमारे इस फील्ड के जो वैज्ञानिक कह सकते हैं, सबसे बड़े महान आदमी, जो हर चीज़ जो टॉपिक किसी प्रकार का मतलब शक ही नहीं रहता, प्रवीण कुछ बताता, रेणु भाई कुछ बताता और कुछ बताते, शायद कुछ भ्रमित कुछ बातें रह जाती। लेकिन आज हमारे जो doctor साहब Inderjeet जी हैं, उन्होंने बिल्कुल क्लियरिटी से बताया क्या नुकसान हो सकते हैं, क्या नहीं हो सकते हैं, और थोड़ा और जो टॉपिक बाकी है वो भी मैं आपको क्लियर करूंगा। और ये अपनी भाई अपना भी सौभाग्य है कि Parveen Murrah Farm चैनल देखने वाले साथियों के लिए आज एक इतनी अच्छी कवरेज जो मिल रही है।
और मैं मैं भी प्रवीण भाई सभी दर्शकों का मेरा बहुत बढ़िया जो मैंने आज मेहनत करी है ना, मैं संतुष्ट हो गया फौजी साहब, क्योंकि आज सर अगर मेरे घर आंगन में आए हैं तो एक आम जमींदार और आम मेरी मेहनत के कारण वाले कुछ भी करने वाले ना हमारी कोई रिश्तेदारी सर, कोई
तो जी। जी। हाँ।
नहीं नहीं बहुत आपका काम बढ़िया है,
जान नहीं पहचान नहीं, फेस टू फेस आज ही मिले हैं सर।
देखो मैं मैं बात बता दूं भाई जी, ऐसी भाई मैं हालांकि मैं भी पहली बार मिला हूँ भाई फेस तो वैसे काफ़ी सालों से मैं जान रहा हूँ, ये मानना मैं फौज से आया था जब से ही।
काम बढ़िया आपका।
इनका जो व्यक्तित्व मेरे उससे है, हर किसान के पास पहुंचने की इन्होंने कोशिश करी है, हर किसान को समझाने की भी कोशिश करी है। तो आज उसी कड़ी का जो नतीजा है, सर ने एक बिल्कुल सादिकता के साथ और बिल्कुल सिंपल स्वभाव में और ये सारी बातें ज्ञान दी। और मैं भी भाई इतना बड़ा जानकार नहीं हूँ कि मेरे के मुंह पे मैं कुछ याद कर लूँ और मैं सर से पूछ लूँ, क्योंकि ये तो भंडार है, लेकिन मेरे पास इतने जवाब सवाल ही नहीं है कि मैं इनसे पूछ सकूँ आपको बता सकूँ। लेकिन सर फिर भी एक बात बताएं तो और इस उत्पादन को या पशुपालन को, दूध को और अच्छा बढ़ा सकें, इसके लिए हम और क्या-क्या प्रयास करने चाहिए, और थनैला वगैरह जो रोग हैं उनसे कैसे बचा जाए, और ये सबसे ज़्यादा बीमारी किस वजह से आती है, क्योंकि आपने तो इसे का पार सब कुछ पा लिया है कि भाई थनैला को कैसे बचना चाहिए या कैसे करना चाहिए, क्यों आता है। अभी अब हालांकि जो पहले थनैला बनता था चार पाँच साल पहले, अभी बहुत कम होने लगा है।
कम होने लगे क्योंकि किसानों की जागरूकता है।
जी।
थनैला रोग हो जाता है तो उसके बाद उसका एलोपैथी के अंदर जो अपनी टिक्के हैं उनका कोई इलाज नहीं है, वो आमतौर पर सक्सेसफुल नहीं होता।
जी।
हो, होम्योपैथी में ज़रूर इसका कुछ इलाज है, पर इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप एक तो होम्योपैथी को भी आजमाओ, ज़रूर आजमाओ।
जी। जी।
मैं तो कहूँगा थन, थन के रोग में तो बहुत आवश्यक है, क्योंकि इसका पॉजिटिव इफेक्ट मैंने देखा है।
सर मैंने खुद एक फर्स्ट टाइमर जोटी थी सर, आपने इतना अच्छा जिक्र किया। फर्स्ट टाइमर जोटी के सर थन में गांठ बन गई थी, ऐसे टाइट बन हो गया था ब्याते ही साथ। तो एक ब्याने से पहले भी था उसके गद्दी में, तो वो doctor बोला बोला भाई इसको ब्याने से पहले बेच दे बोला, नहीं तो ये रहेगा। लेकिन मेरे को पसंद थी, मैंने बेची नहीं। उसने खीरी कटड़ी ब्याई, उसने पंद्रह के जी दूध निकाला, मैंने उसको बिक्री नहीं करा। तो यो एक्टिनो क्योर बोलते हैं और एक फेब्रियो क्योर, मैंने वो दोनों दो दो एम एल मिलाया सर, मैं सबको ये साझा कर रहा हूँ ये बात, दोनों को दो दो एम एल सुबह शाम पिलाया, वो, वो गांठ भी पिघल गई, थन भी बिल्कुल फ्रेश निकले।
हाँ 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 वो गांठ और थण थण में नहीं है, ये बुल खड़े अपने सामने, इसके गले के नीचे इतनी बड़ी गांठ हो गई थी सर, तो doctor ने बताया था कि तीन शीशियों में इसकी बिल्कुल पिघला दी थी।
जी।
नहीं doctor ने कहा था इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा यहाँ गले पर गांठ का, तो इतनी बड़ी गांठ भी तीन शीशियों ने उसने को रिजल्ट बहुत बढ़िया।
नहीं, होम्योपैथी देखो हमें यूज़ करनी चाहिए।
ठीक।
घर में खुद इंजेक्शन ना लगाएं। मैं तो किसानों से एक ये रिक्वेस्ट करूँगा, कोई भी बीमारी हो, जो एंटीबायोटिक के जो सबसे ज़्यादा मिसयूज़ होता है वो किसान भाई या फिर जो क्वैक हैं, जो अनपढ़ doctor बन गया ना, वो हाँ हाँ
जी। हाँ। मिसयूज अनपढ़ doctor नाम doctor कहलाने लगे। सबसे बड़ी मैं मेरे चैनल से सर यही परेशान होते हैं, क्योंकि मैं उनको खींचता हूँ, रे भाई वीडियो देखते भी रहते हैं, और नाम doctor एआई करने लगे, खुद और टिक्के करने लगे, उनसे ज़्यादा ये दिक्कत आ रही।
उन्होंने जो एंटीबायोटिक का मिसयूज़ करके वो एंटीबायोटिक जो है वो आदमियों के लिए कल को आदमी बीमार होगा उसके ऊपर भी वो असर नहीं करेंगे।
उसके ऊपर।
ये इतना बड़ा नुकसान हो रहा है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जिसको बोलते हैं वो डेवलप हो रही है।
जी।
तो एक तो है कि जो थनों का जो रोग है उससे बचाव की करना बहुत ज़रूरी है।
जी।
वो बचाव कैसे करेंगे आप कि जब आपका दूध निकालें, पहले हालांकि अब तो काफ़ी किसान उस बारे में जागरूक हो चुके हैं, पहले सीधा जोड़ में सांकल खोल दिया करते और भैंस जोड़ में जाती थी, अब वो चीज़ नहीं करते क्योंकि आधे घंटे तक कम से कम आप ना तो भैंस को बैठने दो और ना ही जोड़ में जाने दो, ताकि कि उसके जो शोर खुले हैं जो थन के, उसके अंदर से कोई इन्फेक्शन अंदर नहीं जाएगा।
जी। जी सर। जी। जी। जोड़ में जाने दो। Thank जी सर।
ये है। और साथ में दूध निकालने के बाद यदि आप बीटाडिन वगैरह का जो है डिप वो यूज़ करें तो उसके बाद और भी अच्छा है।
या को लाल दवाई भी इस तरह
लाल दवाई जो भी मतलब बीटाडिन, बीटाडिन बेटर है लाल दवाई से, उसका घोल जो है ना ग्लिसरीन और बीटाडिन का वो बेस्ट रहता है।
तो सर एक छोटी ही बात मैं और पूछना चाहूँगा। वो कहते हैं भाई लोभ बढ़ता रहता है क्योंकि मैं आपका कुछ खजाना थोड़ा थोड़ा सबके लिए साझा कर लूँ। तो सबसे जो आम किसानों के लिए एक सर क्वेश्चन है, जो छोटा पशु जब ब्याता है तो हम उसकी कैसे देखभाल करें और कैसे उसको दो तीन महीने तक संभाल करें, फिर तो सब संभाल लेते हैं।
देखो सबसे केयर वहाँ पर, और अपने कटड़े की तो केयर करते नहीं, अनलेस की कोई अच्छा ब्रीडर हो जिसके पास अच्छे पशु हो, अच्छा हाँ तो पहला तो है कि दूध उसको पूरा मात्रा में मिलना चाहिए।
सबसे ज़्यादा केयर उधर पड़ती है। जी। हाँ, कटड़ा कटड़ी दोनों आगे सर उसमें पूरा मात्रा में पिलाएं।
वो पूरी मात्रा कितनी होती है वो, वो ब्याने के तो इमीडिएटली जितना दो, दो घंटे के अंदर अंदर तो ज़रूर हर हालत में आप ये रखें कि दो घंटे के अंदर अंदर अवश्य पिलाएं, क्योंकि उसके जो पेट के अंदर जो क्या बोलते हैं आंत जो होती है ना, आंत के अंदर से जो एक ताकत जो उसको पशु को मिलती है वो दूध के अंदर होती है।
कितनी देर बाद पिलाएं सर उसको ब्याने के? जितना जल्दी हो सके पिलाना ही। ठीक है सर। जी। जी।
उस जो खीस बोलते हैं आप, शुरू का जो ब्याने के बाद जो दूध होता है उसमें जो खीस होती है उसके अंदर वो जो इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं, जो ताकत होती है बीमारियों से लड़ने की, वो उसके थ्रू जो छोटे कट्टे को या कटिया को मिलती है।
जी। जी सर।
तो वो जितना जल्दी पिलाएंगे उस टाइम तक वो आंत में जो शोर होते हैं वो खुले होते हैं, बाद में वो बंद हो जाते हैं।
खुले होते हैं। जी।
तो दो घंटे के अंदर हर हालत में बच्चे को दूध पिलाएं और छः घंटे बारह घंटे के बाद तो वो लगभग बंद ही हो जाते हैं वो शोर।
बंद हो
तो हर हालत, और कभी भी ये इंतजार मत करें कि जेर गिरेगा तब पिलाएं, जेब चाहे जेर चाहे लटक रहा हो तो भी आप उसको जो बच्चे को ज़रूर पिलाएं।
जाए। हाँ जी, बच्चे को जरूर दूध। ठीक है। तो सर बहुत बढ़िया।
के ऊपर पूछे सर।
एक डीवर्मिंग का और बता दो सर, कई बार बड़ा खतरनाक होता है, देने से बच्चे मर भी जाते हैं और कई बार अच्छा भी रहता है, तो ये क्या मतलब हमारे सही नहीं देने का तरीका या कैसे?
नहीं, डी वन या देने का तरीका सही नहीं है तो उसमें तो मर ही जाता है। जिस तरह आपने बताया वो एक भैंस आई थी CIRB में शुरू में, वो गलत नाल देने से आपकी थी, आपकी किसी वो उसकी डेथ हो गई थी।
जी हाँ सर, गलत गलत ना, मेरी मेरी बहस थी वो। हाँ सर जी।
तो वो पॉसिबिलिटी है कि यदि गलत तरीके से नाल दी जाए तो पशु के वो सांस के उसमें फेफड़े में चला जाता है और उसको पर, पर जो कीड़े की दवाई है वो ज़रूर देनी चाहिए, क्योंकि भैंस के पेट के अंदर से ही वो कीड़ों के जो, यदि भैंस के अंदर वो कीड़ा है वो कीड़ों के बच्चे के अंदर वो पहुंच जाते हैं, प्रवेश कर जाते हैं।
नहीं वैसे कीड़े को गोली देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए? हाँ सर, ज़रूर देनी चाहिए, तो बच्चे में प्रवेश कर जाते। ठीक है जी। जी
तो इसी कारण भैंस के बच्चों में जो जून जिसको बोलते हैं, जो एस्केरियासिस होती है, उनसे बहुत ज़्यादा डेथ होती है, तो वो ज़रूर देना चाहिए।
हाँ जी। जी।
पर आजकल उसकी ना उन कीड़ों के अंदर भी रेजिस्टेंस आ गई है कि वो कीड़े दवाई के ऊपर असर उनका होता नहीं, दवाई का असर होता नहीं, तो दवाई भी आप जो doctor से सलाह करके तभी दें, कौन सी दवाई देनी है, कौन सी आज के दिन उनको असरदार है और कौन सी असरदार नहीं है।
जी जी। होता नहीं। जी जी। तभी अच्छी नहीं है। बहुत बहुत बढ़िया सर।
ब्रीडिंग के ऊपर, क्योंकि भाई किस बुल का चुनाव करे, किस तरह करे, क्योंकि मैंने फोक्स जिस तरह सर मैंने भी जो सबसे पहले काम स्टार्ट कराया था दूध के ऊपर कराया था सर।
हाँ जी।
तो अकेला दूध किसान को प्रॉफिट नहीं देता, उसके साथ साथ अगर आप ब्रीडिंग नहीं कराएंगे, यानी अच्छे मान लिया ठीक है दूध वाली अपने पास एक बार भैंस आ गई, उससे अगर हम अच्छी कटड़ी उससे ऊपर दूध में नहीं ली, क्वालिटी में नहीं ली, तो नुकसान में जाओगे। उस ब्रीडिंग के ऊपर सर का वो थोड़ा है।
ब्रीडिंग देखो, किसान को अल्टीमेटली जो फ़ायदा देगा वो दूध ही देगा। और आपने सही कहा कि ब्रीडिंग भी अच्छी हो तो वो है कि आप जब प्रोजनी बेचते हो तो अब जिस तरह पंजाब के किसान हैं जिन्होंने एच एफ वगैरह पे काम किया है, तो एच एफ की जो एक एक बछिया है, प्रेग्नेंट बछिया, वो सेक्स सीमन से प्रेग्नेंट होती है, तीन तीन लाख की बिकती है, पाँच पाँच लाख की बिकती है, है ना।
तो वो प्लस होया ना उसका, वो कह दिया मूल मूल के साथ ब्याज मिल गया उसका।
तो वो उसको एक एडिड एडवांटेज है बिल्कुल।
<laughs> वो जरूरी है।
पर पर मैं ये चाहूँगा कि भैंसों में जिस तरह आमतौर पर अपने आजकल बांधे हुए रखते हैं, वो ज़्यादा दिन तक नहीं चलना चलेगा और वो चलाने भी नहीं चाहिए, क्योंकि वो एक तरह से पशु के ऊपर अत्याचार है, उसको खुला रखना चाहिए।
जी।
आप तो खुला खेत में घुमा लाते हो, पर जहाँ खुट्टे पर हो या शेड के अंदर हो तो खुला रखना चाहिए।
तो या या प्रॉब्लम पंजाब के किसानों आ रही है।
और खुला रखने के लिए ये ज़रूरी है कि उनके सींग ना हो।
अच्छा।
<laughs> तो मैं तो ये किसानों से अर्ज करूँगा कि आप अपनी भैंस भी है उसके सींग को दागो, डी हॉर्निंग करो भैंस के भी,
भैंस के भी। जी।
वो एक दूसरे गुड़ा तो पड़ावा नहीं कड़ियाँ और नहीं सीधे
ताकि आने वाले गुले या कोई भी किसी खूंटे से या किसी चीज़ से तुड़ाई नहीं, और उससे आपको जो उनकी मैनेजमेंट है वो इजी हो जाएगी,
जी। जी।
फर्क है सर, क्योंकि भैंस भैंस हाँ तो अगर
फ़र्क पड़ेगा। और उनको खुला रखो, ये मैं चाहूँगा।
तो सर फिर वो सिंगों की वो बात आएगी भाई अभी सरकार भी ये देखते हैं मुर्रा ये और सिंग दब गए तो कोई पता ही नहीं चलेगा
फिर वो तो
वो तो वो
फिर।
सारा सारा एक सा बनना पड़ेगा।
तो अब ये ना, यदि अब मुर्रा में सींग नीचे भी आ जाते हैं, मीणी कहते हैं उसको, वो क्या मुर्रा नहीं है क्या?
हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा।
जब ये पिछली आठ पीढ़ी से इनके पास भैंस है, उसके यदि किसी बच्चे के सींग मीणे आ गए तो क्या वो मुर्रा नहीं होगी?
हाँ।
तो इसी भैंस की आई सर मेरे एम एक सौ पचास की बेटी जो श्याम से अगला ब्याह की थी ना, कि पेडिग्री मिल गया, उसकी मीणी मेरे झोटी आई थी।
होगी तो मुर्रा ही ना। एम एक सौ पचास भी पेडिग्रीड बुल है, तो फिर वो कोई मुर्रा उसको नहीं कहोगे क्या?
तो सर वैसे अगर हाँ कोई करेक्ट है ठीक है।
तो सींग का कोई क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए। आमतौर पर वो है यदि सींग है तो वो गोल होते हैं, अदरवाइज ना हो सींग तो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
और सब एक जैसे
ये देख
हमारे
होते नहीं, जिस तरह
ये देखो भाई आज
हमारे
एच एफ का कर दिया जिस तरह।
बिल्कुल क्लियर हो चुका है इस बात का कि काफ़ी लोग जो सिंगों के ऊपर ध्यान देते हैं भाई सिंग छोटे को मुर्रा माना जाता है लेकिन doctor साहब का वैज्ञानिक साहब का यही कहना कि सींगों का ऊपर ध्यान न दे, सींग तो आप दबवाएं तो भी अच्छा है, यानी कि दूध के ऊपर फोकस रखें और ब्रीडिंग के ऊपर और बीमारी के ऊपर सारी तरह की बातें करी गई और बहुत अच्छी तरह से भाई जो हमारे doctor साहब Inderjeet जी हैं उन्होंने जवाब भी बहुत अच्छी तरह हमारे पशुपालक तक देने की कोशिश करी और कभी इनका कीमती टाइम कभी फेर लेंगे। और अभी भाई मैं उनसे धन्यवाद करना चाहता हूँ इस हाँ जी
मैं एक चीज़ और ऐड करूँगा कि जो किसान भाई हैं जिनके पास ज़्यादा भैंस हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा वो मशीन मिल्किंग की तरफ भी चले।
मशीन में
उससे पशु का जो है एक तो लेवटी और थन है वो काफ़ी अच्छे रहते हैं।
जी।
यदि प्रॉपर मशीन और प्रॉपर तरीके से यदि आप उसकी मिल्किंग करोगे तो उसके थन खराब नहीं होंगे।
भैंसों का भी हम ये डालना शुरू कर सकते हैं सर।
भैंसों के बिल्कुल बिल्कुल होता है हमारे यूनिवर्सिटी में आके देखो आप भैंसों का
ठीक, अच्छा अच्छा, तो ये देखें जो भी एक और नई जानकारी आज मिली है, नहीं तो, नहीं तो हम सर
सर लेबर, लेबर भी तो कम पड़ा हुआ
लेबर
ये सोचते थे कि अगर ले, लेवटी के भैंस के लगाने से थनों में दूध रह जाएगा, ख़राब हो जाएंगे, ऐसे हो जाएंगे।
नहीं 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 कुछ नहीं होता। आप आके देखो किसी दिन, वहाँ की भी वीडियो बनाओ यूनिवर्सिटी की।
ठीक है सर, तो बहुत अच्छी सर जानकारी मिली, बहुत बहुत धन्यवाद। तो सर एक छोटी ही और जानकारी मैं लेना चाहूँगा। जैसे आजकल ये बोल देते हैं भाई ये उस बुल का है, ये उस भैंस की कटड़ी है, तो ये बोल देते हैं भाई टेस्ट करा लेना, तो किस तरह से हम टेस्ट करा सकते हैं और कैसे वो अपनी फीस हो सकती है या कैसे हम जानकारी ले सकते हैं सर?
हमारे गुरु अंगद देव Veterinary यूनिवर्सिटी के अंदर लुधियाना में हमने टेस्ट डेवलप कर लिया है और उसमें आप में जो बच्चा है उसका, उसके बाप का, उसकी माँ का यदि सैंपल ला के दोगे तो हम ये बता देंगे कि ये इसी माँ बाप का है या कोई और है।
जी। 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 और कोई है, तो ये ये पशुपालन में ये संभव है।
तो ये हम बता सकते हैं उसमें। जी जी संभव है,
तो सर एक चीज़ और देखी है मैंने, भैंसों से भी अंडे लेकर के हम उसके अंडे दूसरे में टेक देते हैं, तो ये भी संभव हो गया कि जैसे कोई दूध वाली भैंस है पच्चीस के जी चौबीस के जी दूध
देख सकते हैं, ये भी संभव है।
ये तो हाँ, इसमें भी CIRB में
की, तो उस तो उसके मतलब जैसे मैंने सुना था, अभी मैं वीडियो बनाई थी कि छः अंडे हैं सात अंडे हैं, तो सातों भैंसों के उनके टेक के उस टाइप का टेक सकते हैं, तो उस उसी टाइप के उनके गुण आएंगे, तो दूध वाली अच्छी आएंगे
अलग अलग भैंस में टेक के ये टेक सकते हैं। वही गुण माँ वाले गुण आएंगे, जो असली माँ है, जो अंडे की माँ है ना, जिससे अंडे लिए हैं उसके गुण आएंगे।
जी, जी, उसके गुण आएंगे। तो जी सर,
ए, एक और बता दूं मैं कि जो ये सोमेटोट्रोपिन है, जो ग्रोथ हार्मोन है, जो Boostin है, उसका भी टेस्ट हमारे यूनिवर्सिटी में बन गया है, तैयार है।
हाँ। हाँ। जी।
किसी भी भाई को कोई शक हो कि ये भैंस खरीदते टाइम की इस भैंस के अंदर Boostin तो नहीं लगाया हुआ, तो वो हमारे पास उसका एक ब्लड सैंपल ले आए, पाँच एम एल एक सिरिंज में भर के ले आए, उसी से हम बता देंगे कि इसमें Boostin लगा हुआ है या नहीं लगा हुआ।
जी, जी, भैंस का सैंपल नहीं है, ओ, ओ खून खून वगैरह,
भैंस का, जिस भैंस में आपको शक हो कि इसमें,
कितने, कितने टाइम
तो उसकी
हाँ खून ले आओ, वो पाँच दिन तक बाद में ना, पाँच दिन तक पता चल जाएगा।
कितना टाइम तक के होना चाहिए?
पाँच दिन पहले भी लगा होगा वो भी पता चल जाएगा।
तो सर उसकी क्या फीस होगी अगर लेके आए तो?
उसकी फीस अभी कुछ नहीं है,
और सर इस
तो ये
अभी कुछ नहीं है।
इसका डी, डी, जो
देखिए सर, मैं Inderjeet सर बोल सकता हूँ कि आज सबसे बड़ा जो doctor साहब Inderjeet के साथ अपना इंटरव्यू है, सबसे बड़ा इंटरव्यू बोल सकते हैं, और सबसे बड़ा नहीं वैसे बड़ा ही अच्छा, क्योंकि हर नॉलेज मिली है कि हमें देखो Boostin का भी पता कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक असंभव सा लग रहा था कि कई किसान घबरा रहे थे कि पशु तो खरीदना चाहते हैं लेकिन ये पता नहीं चलता उनको ये कि Boostin लगा हुआ नहीं है। तो आप Boostin का भी पता कर सकते हो, डीएनए भी मैच कर सकते हो, किसी पशु अच्छे को खरीद सकते हो, और अभी तक उसकी कोई फीस नहीं है। अगर सरकारी फीस भी होगी तो मुश्किल से सौ दो सौ रुपये हो सकते है कोई ज़्यादा फीस नहीं है, यानी कि हज़ार पाँच सौ रुपये तक भी।
कम
तो बहुत अच्छी जानकारी है सर ये पशुपालकों के लिए।
बिल्कुल। तो दोनों तरह की आपको माँ बाप का पता करना है, आपको Boostin लगाया कि नहीं लगाया।
माँ बाप का पता करना, Boostin लगा
माँ बाप को पता करने का तीनों का मेरे पाँच छः हज़ार रुपये है, तीन सैंपल का, मतलब माँ
पाँच छः हज़ार रुपये।
तीन तीन सैंपल।
बाप पर। हाँ।
और सर एक और बात सुनी थी मैंने, ब्रीड जैसे हम किसी छोटे बुल को हम तैयार करना चाहते हैं अगली ब्रीड के लिए, ये तो मेरे को तो पता है कि इसकी माँ का दूध इतना है, इसके बाप का इतना, तो एक ब्रीड टेस्ट चल रहा है उसके बारे में कैसे?
जो वो जीनोमिक ब्रीडिंग वैल्यू बोलते हैं, वो उसकी जो रिलायबिलिटी है तीस परसेंट के आसपास है।
हाँ जी, अच्छा जी,
तो मैं मतलब ये नहीं मानता कि उससे हम इतना बता सकते हैं कि इसकी इतना दूध एग्जैक्टली रहा होगा, पर फिर भी वो यदि आपको उसकी माँ का दूध वैसे पता हो और साथ में वो जीबी भी यदि हम डाल लें साथ, तो फिर उसकी जो सिलेक्शन, जो उसकी विश्वसनीय विश्वसनीयता है वो थोड़ी बढ़ जाती है।
दूध बच्चे दे सकते हैं, अच्छा। हाँ। कंफर्म हो बढ़ जाती है। तो सर आने वाले टाइम में ये भी बिल्कुल संभव हो सकता है कि जैसे हमने भाई कोई बुल खरीद लिया, कई बोल देते हैं हमारे को पता नहीं कि ये CIRB का है या ये प्राइवेट है या कैसे है, और अच्छा देख करके हम खरीद लेते हैं। तो आने वाले टाइम में हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि उस बच्चे का सैंपल लेकर के ये पता कर सकते हैं जो इनके बच्चे आएंगे वो कितने दूध तक के आ सकते हैं?
वो जीनोमिक्स करके पता चल सकता है। अभी तक वो उस लेवल तक नहीं पहुंचा है कि हम एग्जैक्टली ये बता सकें कि इसके बच्चे कितना दूध देने वाले होंगे।
नहीं पूछे जी। तो एक वो क्लोन वाला जो सिस्टम चल रहा था किस हद तक सक्सेस रहा?
क्लोन वाला एक्सपेरिमेंटल स्टेज पे ही मानो, कोई और ज़्यादा सक्सेसफुल मैं नहीं मानता।
जी, ज़्यादा नहीं है, ठीक है। तो सर बहुत बहुत धन्यवाद। तो सर एक और बात पूछना चाहूँगा, तो आप मुझे मिले इधर तो कैसे आना हुआ सर अपना इधर?
शिव की मैंने वीडियो देखी थी, कोई फेसबुक वगैरह वगैरह पे आपने डाल रखी थी, और वो देख के फिर मैंने इनसे संपर्क किया कि इनके पास जो बड़ी भैंस है वो काफ़ी पंद्रह सोलह बार बच्चे दे चुकी है।
जी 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 जी।
अभी पीछे इनका वीडियो इन्होंने वो इन्होंने मेरे को शेयर भी किया था कि या इक्कीस बाईस किलो दूध और वो भी साढ़े नौ परसेंट, दस पॉइंट दो परसेंट फैट है, जो कि बहुत अच्छा है।
वीडियो डाला था सर और दूध का दिखाया भी था और एक एक फैट वगैरह सब कुछ दिखाया था। जी जी जी
तो इनके पास एक बुल भी है, ये जो पीछे खड़ा है, श्याम बालकिया, और ये उधर धनौला में मेले में भी गए थे, वहाँ भी इनका बुल भी गया था।
जी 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 श्याम बालकिया के नाम से। जी
हाँ, बुल भी गया था लेकिन बुल नहीं लगा था, बुल के बच्चे वहाँ पर इनाम में आए थे।
ओके, हाँ, तो ये गए थे तो वहाँ पर भी मुलाकात हुई थी।
जी
तो फिर मैंने कहा मैं आऊँगा। आज बाई चांस मेरा हिसार जाने का प्रोग्राम बना था, तो मैं सोचा कि रास्ते में पड़ता है तो मैं शाम की तरफ
और भाई मैं,
जी। वैसे तो आपका नो समझो हमेशा शौक ही रहा है और अच्छा पशुधन तो देखने के लिए आप कै किलोमीटर तक की जा सकते हो मुझे भी पता, क्योंकि मैं एक बार सिरसा में गया था, सुरेंद्र नाम है, तो उन्होंने भी बताया था कि doctor Inderjeet जी एक बार बोला मेरा भी पशुधन देखने के लिए आए थे।
से होता हुआ चला। हाँ हाँ,
तो आपका पूछने के बाद एक पशुपालक के ऐसे ही हौसले हो जाते हैं क्योंकि आपके कदम मिल जाते हैं कि भाई इतने बड़े पद पे होते हुए आप आए।
तो हमारा तो सौभाग्य है, जो बहुत बड़ा सौभाग्य है, और मेहनत मैं तो सफल मानूंगा जो आज करी तो मेहनत के बलबूते आज
<laughs> ठीक है, हाँ
नहीं नहीं, बहुत अच्छा
तो
साहब के दर्शन मिले।
आपका पशुधन बड़ा अच्छा आपका।
तो समझ ले भाई और शिव भाई, और जैसे वो सबरी इंतज़ार करते करते भगवान राम का इंतज़ार करते, तो ऐ- ऐसे आज doctor साहब आपके उस पर आए, तो ये आपकी मेहनत का मतलब एक ये समझो प्रूफ है कि आपने जो मेहनत करी तो भगवान ने भाई आप बगैर के
तो भाई मैं तो वो साक्षात ये मान के चलो
नहीं आ, आ, आप ये
जी जी।
अवतार।
मानो हमारा साथ मेरा और हमारी संस्थान का यूनिवर्सिटी का हमेशा जो अच्छे पशुपालक हैं, जो प्रगतिशील हैं और जो बाकी भी हैं वो जुड़े और यूनिवर्सिटी का और उनका फ़ायदा भी उठाएँ।
जी। पशुपालकों के साथ रहा है। जी। जी। ठीक है, धन्यवाद जी। तो वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। जय हिंद, जय भारत और जय गुरु।